Hello dear friends, EDUCATIONAL BABA के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आज हम बात करेंगे Dumper Shovel Combination के बारे में। मीन्स Shovel एक लोडिंग मशीन है जो कि लोड करती है Dumper पर। तो Dumper Shovel Combination से क्या तात्पर्य है, चूँकि Shovel और Dumper दोनों हैवी मशीनरी हैं जिसके इन्वेस्टमेंट में काफ़ी ज़्यादा खर्च आता है, तो इनको इस तरह से कॉम्बिनेशन किया जाता है कि ना ही Dumper आइडल रहे, वो रनिंग कंडीशन पे रहे और Shovel भी कंटिन्यू चलती रहे, आइडल ना रहे, क्योंकि इससे diesel consumption, wear and tear काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट आती है। तो इसकी फुल जितना भी इसे यूज किया जा सकता है, इसे फुल यूटिलाइज किया जाए, इस तरह से Dumper Shovel Combination बनाया जाता है। यह किस बेस पर निर्धारित होता है, इस बारे में हम चर्चा करेंगे। तो इसका जो बेसिक थंब रूल है, मैं आपको बता चुका हूँ कि Dumper इतने अलॉट किए जाएँगे जिससे कि ना ही Dumper आइडल हो और ना ही मशीन आइडल हो। ठीक है, आगे देखते हैं कि यह किस बेस पर डिसाइड किया जाता है। मुख्य बात तो how many dumper will be allotted for shovel is decided by, कितने Dumper एक एक्सकेवेटर या Shovel में लगाए जाएँगे या किस बेस पर डिसाइड किया जाता है। यह दो बेस पर डिसाइड किया जाता है और आप ये दोनों बिंदुओं को बड़ी बखूबी तरीके से समझ लीजिए, क्योंकि यही दोनों मेन फैक्टर से आप डिसाइड कर सकते हैं कि कितने Dumper वहाँ पे लगेंगे। तो एक होता है लोडिंग टाइम। लोडिंग टाइम से मतलब है कि लोडिंग मशीन, मान लीजिए कि यह लोडिंग मशीन है Shovel, यह कितना टाइम लगाती है एक Dumper फिलअप करने में, फुल लोड देने में यह कितना टाइम लगाती है। मान के चलिए कि यह Shovel मशीन एक Dumper को लोड करने में चार मिनट लगाती है। दूसरा जो टर्म है साइकिल टाइम। साइकिल टाइम से क्या तात्पर्य है, साइकिल टाइम में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, आप ध्यान से समझने का प्रयास करिए। साइकिल टाइम में आती है जब आपका ये Dumper आकर के फेस में लग गया है और उसके बाद एक वीडियो के माध्यम से भी हम समझ सकते हैं। मान लीजिए कि यह है आपका Dumper यहाँ पर आकर लग चुका है और उसे लोडिंग दिया जाना चालू है। ठीक है, यहाँ पे यह कंटिन्यू इसे लोड दिया जा रहा है और आप देखेंगे दो मिनट हो गए हैं, अभी भी कंटिन्यू यह लोड दिया जा रहा है, दिया जा रहा है। यह लोडिंग टाइम कहलाता है। अभी भी तीन मिनट चालीस सेकेंड इस वीडियो के हो गए और यह लोड दे रहा है। अभी आप देखेंगे यह चार मिनट में एक Dumper पूरी तरह से फुल लोड हो गया है और इसे डंपिंग पॉइंट की तरफ ले जाया जा रहा है।
तो हम कहाँ पर थे? साइकिल टाइम पे। लोडिंग टाइम में लगा चार मिनट। अब यह लोड हुआ है, कहीं जा कर के इसे अनलोड भी करना पड़ेगा। यह Dumper चलेगा, डंपिंग पॉइंट पर जाएगा और उसके बाद अनलोड करेगा, अपने डाले को ऊपर उठाएगा और अनलोड करेगा, फिर वहाँ से चलकर पुनः फेस पर आएगा। जैसे मान लीजिए ये चला और यह लोड किया, यह Dumper निकल गया है और अब देखेंगे यहाँ पर फिर से ये फेस में फिर से वही Dumper लग जाता है। यह पूरी प्रक्रिया को, इस पूरी टाइमिंग को साइकिल टाइम कहते हैं। तो आपने जैसा देखा कि लोडिंग टाइम में time required to load the dumper, shovel ने कितना टाइम लिया? चार मिनट। साइकिल टाइम में कौन कौन सी चीज़ें आ गई? लोडिंग टाइम, जब Shovel ने पूरे Dumper को फिल किया उसे चार मिनट लिया। दूसरा hauling time up to dumping point, कितना समय लगा डंपिंग पॉइंट तक पहुंचने में, चूंकि Dumper लोड था, रैंप थे, ग्रेडियंट था, तो आठ मिनट उसे वहां पहुंचने में लग गए, चार और आठ बारह। वहां पर उसने देखा, बरम के पास जाकर अनलोड किया, उसमें उसे दो मिनट लगे, तो बारह और दो चौदह minute. Hauling time up to loading point, loading point से डंपिंग पॉइंट से लोडिंग पॉइंट तक आने में उसे छः मिनट लगे। अब डिस्टेंस तो उतनी ही थी, लेकिन Dumper इसलिए जल्दी आ गया चूँकि खाली था वो, तो थोड़ा स्पीड मिली, ग्रेडियंट था, तो वह छः मिनट में उसने यह दूरी कवर कर ली। ये सारी बातें तो टर्म हो गई कि चीज़ क्या है। अब डिसाइड कैसे करेंगे कि कितने Shovel उसमें लगे जाएं, लगे जाने चाहिए, तो उसका फॉर्मूला है कि जितना वन साइकिल कंप्लीट करने में Dumper को टाइम लगा, तो आपने देखा कि 20 मिनट एक Dumper को पूरा साइकिल कंप्लीट करने में लगा। साइकिल से तात्पर्य एक बार फेस में लगा, गया लोडिंग पॉइंट, वहाँ अनलोड किया और फिर से फेस में लगा। इस पूरे टाइम की प्रक्रिया में उसे 20 मिनट लगे और उसको डिवाइड करना है जितने टाइम पीरियड पे, जितने टाइम पे Shovel ने Dumper को लोड किया, तो वह चार मिनट लगे। तो ट्वेंटी बाई फोर करेंगे तो ये आपका पाँच Dumper यदि लगेंगे तो ना ही आपका Shovel आइडल होगा और ना ही आपकी मशीन आइडल होगी। इसे हम एक तरीके से देख लेते हैं, थोड़ा सा मैं ग्राफ के माध्यम से समझाना चाहूँगा। मान लीजिए कि यह आपका Shovel है, ठीक है, और इसमें आपके पांच Dumper हैं। मान लीजिए D one, D two, D three, D four और आपका डी फाइव। चूँकि चार मिनट में यह एक को लोड कर देता है एक Dumper को, तो मान लीजिए इसे चार मिनट में लोड किया, ठीक है, और यह चल दिया है। यह रिटर्न कब होता है? बीस मिनट में। बीस मिनट में यह फिर से वापस आ जाएगा। कहाँ पे आ जाएगा? बीस मिनट में यह फिर से यहाँ वापस आ जाएगा। तो अब चार मिनट में ये डी टू को भी लोड कर देगा, दूसरा Dumper ये लोड हो गया, ये भी चल देगा। अब ये तीसरा Dumper लगा, इसे भी चार मिनट में लोड कर दिया, ये भी चल दिया। चार मिनट बाद इसे भी कर दिया, चार चौके सोलह। और पांचवा Dumper, जब तक लास्ट Dumper ये लोड किया तब तक यह Dumper फेस में पहुंच जाएगा। तो इससे आपका ना मशीन आइडल रहेगी और ना ही Dumper आइडल रहेगा। तो इसे वीडियो के भी माध्यम से आप देख सकते हैं, वीडियो मैंने बनाया हुआ है कि कैसे लोड कर रहा है। चूँकि यह टाटा हिटैची सिक्स फिफ्टी है, एक्सकेवेटर बैक हो, इस तरह से आप डिसाइड कर सकते हैं कि किसी एक्सकेवेटर उत्खनक यंत्र में कितने Dumper लगाए जाएंगे, और यह तरीका है। तो तरीका आपको याद रहेगा, एक साइकिल कंप्लीट करने में Dumper द्वारा लिया गया समय डिवाइड बाय आपका Shovel या कोई भी लोडिंग मशीन जो कि Dumper को लोड करती है उसे फुल लोड देने में लगा समय, जब इन दोनों को आप डिवाइड करेंगे तो उसमें आपका संख्या निर्धारित हो जाएगी। तो यह वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो बिल्कुल लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। मैं माइनिंग से रिलेटेड और जीवन से भी संबंधित काफ़ी सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करते रहूँगा यदि आप चाहेंगे तो। और बने रहिए इस यूट्यूब चैनल पर, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और देखिए यह वीडियो यदि एनिमेशन आपको पसंद आ रहा हो तो इस एनिमेशन को देख कर जाइए। ये लोडिंग पॉइंट पे जाने लगा है यह Dumper, और लोडिंग पॉइंट में जब Dumper जा रहा है, अब यह जब वापस आकर फिर से लगा, इस पूरे टाइम पीरियड को साइकिल टाइम कहते हैं, और जो लोड होने में इसने चार मिनट लगाए उसे लोडिंग टाइम कहते हैं। तो एक साइकिल अपॉन जितना लोडिंग टाइम दिया उससे अपन Dumper की संख्या निर्धारित कर सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच, आप इस यूट्यूब चैनल पर आए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you, thank you very much.